Good morning friends, this is Surya Beniwal and today I welcome you all to our channel Next Generation Study. तो दोस्तों आज हम सप्तांग थ्योरी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। आइए हम देखते हैं सप्तांग थ्योरी क्या कहती है स्टेट के बारे में। तो इससे पहले हम हमारी थ्योरी के साथ आगे बढ़े, हम पहले देख लेते हैं सप्तांग का मतलब क्या होता है। सप्त का मतलब सेवन, अंग का मतलब ऑर्गन्स, यानी कि ये जो थ्योरी है वो स्टेट के सेवन ऑर्गन्स के बारे में हमें बताती है। तो अब हम देख लेते हैं ये थ्योरी दी किसने है। Saptang theory of state is given by Kautilya known as Chanakya. Saptang theory जो है वो किसने दी है? वो कौटिल्य ने दी है, जिसे हम चाणक्य के नाम से भी जानते हैं। आपने सुना ही होगा चाणक्य, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। Kautilya is also known as Indian Machiavelli because of his ruthless tactics and policies. मतलब वो उनकी नीतियों के कारण ही उन्हें इंडियन मैकियावेली के नाम से जाना जाता था। In Kautilya's Arthashastra there is no explicit theory of social contract. वो स्टेट uh, के बारे में कोई सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में डिस्कस नहीं करते हैं। Neither Kautilya use the contract to make the king all powerful. अब इन्होंने अपनी थ्योरी में जो है वो किंग को पावर दी है, लेकिन वो uh, जो है एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू उन्होंने ये पावर जो है नहीं दी है। तो आइए अब हम देख लेते हैं आगे। Kautilya settled the king should receive one sixth of the grain and one tenth of the merchandise. मतलब कौटिल्य का कहना है कि किंग को वन सिक्स्थ मिलना चाहिए जो भी गेहूं या जो भी अनाज राज्य में उगाया जाता है एज अ टैक्स, और वन टेंथ मिलना चाहिए मर्केंडाइज और गोल्ड का। It was the revenue which made it possible for the king to ensure the security and prosperity of his subjects. और इसी uh, के थ्रू जो है जो राजा है वो uh, अपनी प्रजा की रक्षा कर पाएगा और राज्य में सुख शांति बनाए रख सकेगा। आइए अब हम देखते हैं सेवन ऑर्गन्स क्या क्या हैं। सेवन ऑर्गन्स में सबसे पहले जो ऑर्गन जिसके बारे में कौटिल्य ने डिस्कस किया है वो है स्वामी। स्वामी का मतलब है रूल, मतलब जो रूलर रूलर आएगा, सॉरी यहाँ पे रूलर मीन्स जो राजा है, it is the first and the most important element of the state. इसे uh, सबसे ज़रूरी एलिमेंट माना जाता है स्टेट का। स्वामी का मतलब है monarch. He should be the native of the soil. अब मोनार्क कौन हो सकता है उसके लिए भी कौटिल्य ने इसके बारे में डिस्कस किया है कि वो नेटिव ऑफ the soil होना चाहिए और born in a noble family, noble family में बॉर्न होना चाहिए वो। He should be brave and well learn, बहादुर होना चाहिए और ज्ञानी होना चाहिए, वर्चुअस होना चाहिए और अपने जो सब्जेक्ट्स यानी अपनी प्रजा है उन्हें अपने बच्चों की तरह, अपने खुद के बच्चों की तरह ट्रीट करे। Kautilya has given extensive power to monarch. अब कौटिल्य ने अपनी इस थ्योरी में जो है मोनार्क को एक्सटेंसिव पावर्स दी हैं, लेकिन उसमें एक ये भी कहा गया है कि वो जो पावर है राजा सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रजा के वेलफेयर के लिए, उनकी अच्छाई के लिए ही, उनके भले के लिए यूज़ करेगा।
अब जो अगला एलिमेंट है वो है अमात्य। अमात्य का मतलब है जो मिनिस्टर्स, यानी राजा को सलाह देने के लिए जो मिनिस्टर्स होते हैं, जो उसके सबॉर्डिनेट स्टाफ्स होते हैं, जो जैसे हम कहते हैं हम आज के टाइम में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, इस टाइप में भी पहले मिनिस्टर्स होते थे जो राजा के सबॉर्डिनेट रहकर काम करते थे। अमात्य जो है वो राजा को सजेशन देते थे, टैक्स कलेक्ट करते थे, डेवलप करते थे नए विलेज और सिटीज़ को, और इंश्योर करते थे defence of the state. The next one is जनपदा। जनपदा का मतलब क्या है? पॉपुलेशन। अब किसी भी राज्य क्या है, राज्य तभी होगा ना जब पॉपुलेशन होगी। अब जब लोग ही नहीं होंगे तो राज्य कैसे कैसे बनेगा? So it refers to the territory and the people of the, अब जनपदा का मतलब है टेरिटरी और जो उस स्टेट के लोग हैं। तो इसमें बताया गया है कि टेरिटरी कैसी होनी चाहिए किसी भी स्टेट की। टेरिटरी जो फर्टाइल होनी चाहिए यानी उपजाऊ होनी चाहिए। It should have abundance of forest, बहुत सारे फॉरेस्ट होने चाहिए, रिवर्स होनी चाहिए, माउंटेन्स होने चाहिए, मिनरल्स होने चाहिए। और पीपल जो हैं वहाँ के पीपल कैसे होने चाहिए? लॉयल होने चाहिए to their king and they should be hard working, और वो उन्हें वो they should pay taxes, they should pay taxes regularly, और रेगुलरली वो जो है टैक्सेस पे करें। नाउ uh, ऐसे बहुत मतलब पॉपुलेशन होनी चाहिए जो राजा के प्रति लॉयल हो, राजा के लिए uh, काम करे, स्टेट के लिए काम करें और uh, मतलब एक दूसरे का भले के लिए काम करें। नाउ दुर्गा। अब दुर्गा का मतलब क्या है? दुर्ग का मतलब है द फोर्टिफाइड कैपिटल, मीन्स बहुत सारे ये जो महल, जैसे हम पुराने आज के टाइम में देखते हैं कितने सारे महल होते हैं, तो उस टाइप में it refers to the forts. The state should have sufficient number of forts across its territory at strategic locations. अब जो है एक राज्य में बहुत सारे फोर्ट्स यानी uh, किले होने चाहिए और uh, जो है वो ऐसे स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पर होने चाहिए जिससे डिफेंस इंश्योर किया जा सके। अब देखा होगा पहले के हम जो अभी किले वगैरह देखते हैं, महल हम देखते हैं, उनमें क्या है वो ऊंची ऊंची बड़ी बड़ी दीवारें, तो एक तरह से वो डिफेंस पर्पज़ के लिए भी अच्छा होता था। तो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस पर जो है किले होने चाहिए ताकि अगर कभी कोई जो है मतलब शत्रु या फिर कोई एनिमी हम पर अटैक करे तो हम क्या अपने आप को बचा सकें ऐसे। There there the soldiers store, और वहाँ पर क्या करते हैं जो सोल्जर्स होते हैं वो uh, अपना खाना, uh, गेहूँ, दाल, चावल, ये सारी चीज़ें स्टोर करते हैं। It also sorry this is also it also serve as a hideout for the king when his life is in danger. और कई बार जो है कुछ किलों में ऐसे गुप्त रास्ते वगैरह भी बनाए जाते हैं, तो ये क्या है राजा की ज़िंदगी को बचाने, उनके जीवन को बचाने के लिए भी काम आते थे, क्योंकि जब भी कभी कोई दूसरा राज्य किसी राज्य पर अटैक करता था तो क्या वो गुप्त रास्ते वगैरह महल के जो है वो बहुत काम आते हैं। वो एक स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ही पुराने जो महल वगैरह हैं वो बनाए जाते थे।
अब कोशा, कोशा का मतलब क्या है? ट्रेजरी, यानी एक पर्टिकुलर स्टेट में क्या है, ट्रेजरी अच्छी, बहुत ज़्यादा ट्रेजरी होनी चाहिए, मतलब धन दौलत होनी चाहिए, तभी जो है वो वहाँ के सोल्जर्स को सैलरी पे कर पाएंगे, जो राजा होगा सैलरी दे पाएगा, और लोगों में क्या है, उनकी भलाई के लिए नई नई पॉलिसीज़ बना पाएगा, और कुएं वगैरह खुदवाना और सारी चीज़ें बहुत कुछ करना वो राज्य की भलाई के लिए कर पाएगा। Money is needed for paying salaries to the soldiers, building new infra, और नए नए इंफ्रास्ट्रक्चर बना पाएगा। It should be full of money, यानी जो ट्रेजरी है उसमें क्या होना चाहिए, बहुत सारा पैसा होना चाहिए, वैल्यूएबल मेटल्स होने चाहिए, जेम्स यानी हीरे जवाहरात, and it can be increase by increasing tax, और हम इसे इंक्रीज़ भी कर सकते हैं टैक्स को इंक्रीज़ करके। The next one is danda. Danda means the army. अब एक किसी भी स्टेट के पास आर्मी का होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो जो है बाहर के जो शत्रु हैं, जो अटैक्स हैं, उनसे जो है अपने राज्य को हम बचा सकते हैं, उसे सुरक्षित रख सकते हैं। It refers to military. The state should have regular, large, discipline and train military. अब ये मिलिट्री के बारे में बताया कि कैसी मिलिट्री होनी चाहिए। It is important to protect the state from external danger. The soldier should always be ready for the sacrificing their life for the nation. अब सोल्जर्स जो हैं वो भी, उनका भी ब्रेव होना और ट्रेन होना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो अपनी लड़ाई में निपुण, हम निपुण कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हों, ताकि वो जो है अपने शत्रु से अच्छे से मुकाबला कर सकें। और उनमें एक ये इनर स्पिरिट होनी चाहिए कि वो अपनी लाइफ तक सेक्रीफाइस कर सकते हैं स्टेट के लिए और किंग के लिए। The next one is Mitra. अब इसका होना बहुत ज़रूरी है कि अब हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज़ होती हैं उनके साथ किसी भी पर्टिकुलर स्टेट के रिलेशंस होना बहुत, रिलेशंस अच्छे होना बहुत ज़रूरी है। तो it refers to the friends of the king. अब किंग के जो दोस्त हैं ये उनसे मित्रा का मतलब है friends. The monarch should maintain friendly relations with the neighbouring countries और the states. They should be help in times. अब जो है अगर आपके दोस्त को मतलब जो आपकी नेबरिंग कंट्री है, जो आपकी अच्छी दोस्त है, जिसके साथ रिलेशंस अच्छे हैं, तो अगर उसे इमरजेंसी है, इमरजेंसी में अगर उसे आपकी ज़रूरत है तो आपको उसकी हेल्प करनी चाहिए। अगर आप उस टाइम पे उसकी हेल्प नहीं करोगे तो इन फ्यूचर मे बी आपको जब ज़रूरत पड़े तो he will not be there for you. So that's why मतलब एक अच्छे दोस्त होना, एक नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ अच्छे रिलेशंस होना बहुत ज़रूरी है। They are also important from the point of view of foreign trade. अब ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हमने देखा सेवन एलिमेंट्स ऑफ स्टेट के बारे में। चाणक्य जी ने अपनी थ्योरी सप्तांग थ्योरी में सेवन ऑर्गन्स ऑफ स्टेट के बारे में बात की गई है, जो हमने अब देखा। So guys, thank you so much, have a nice day. I hope you like my video. Please like, share and subscribe. Thank you so much.